TV का most popular reality show Roadies जल्द ही अपने नए सीजन के साथ छोटे पर्दे पर दस्तक देने वाला है। इस बार शो में जहां sonu sood होस्ट के तौर पर नजर आएंगे, तो वहीं prince narula, gautam gulati और rhea chakraborty गैंग लीडर के तौर पर दिखाई देंगे। यूं तो रोडीज के नए सीजन को लेकर फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड थे, लेकिन शो में रिया चक्रवर्ती के गैंग लीडर के तौर पर नजर आने के बाद दर्शक इसके खिलाफ हो गए और चैनल और मेकर्स को जमकर ट्रोल करने लगे। वहीं अब खबर आ रही है कि दूसरे गैंग लीडर्स के साथ भी रिया चक्रवर्ती की कोल्ड वॉर शुरू हो गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक prince narula और gautam gulati ने रिया चक्रवर्ती के साथ शूटिंग करने से साफ साफ इनकार कर दिया है। आपको बता दें, रिया चक्रवर्ती को गैंग लीडर के तौर पर चुनने के बाद मेकर्स की जमकर किरकिरी हुई थी। यहां तक कि कुछ लोगों ने gautam gulati और prince narula को भी आड़े हाथों लिया और उन्हें नफरत भरे मैसेजेस भी दिए। ऐसे में दोनों ने लोगों की शिकायतों से बचने के लिए रिया चक्रवर्ती के साथ काम न करने का फैसला किया है। हालांकि इस बात पर अभी तक रिया चक्रवर्ती या खुद gautam gulati और prince narula की तरफ से कुछ भी नहीं कहा गया है। आपको बता दें, रोडीज कर्म या कांड 3 जून से छोटे पर्दे पर शुरू होने वाला है। शो का प्रीमियर हर शनिवार और रविवार को शाम 7 बजे किया जाएगा। अब देखना ये होगा कि रिया चक्रवर्ती इन सभी मुकाबलों के बीच शो में टिक भी पाती हैं या फिर नहीं, या रोडीज से भी उनका पत्ता कटने वाला है। आपको बता दें, सुशांत सिंह राजपूत की खुदकुशी के बाद से ही रिया चक्रवर्ती लोगों के निशाने पर आ गई थी। रिया चक्रवर्ती पर सुशांत को आत्महत्या के लिए उकसाने का बड़ा आरोप लगा था। वहीं ड्रग्स से जुड़े मामले में भी रिया चक्रवर्ती कई दिनों तक पुलिस हिरासत में रही थी। अब रोडीज शुरू होने से पहले ही रिया चक्रवर्ती एक बार फिर से लाइमलाइट में आ गई। दोनों गैंग लीडर्स prince narula और gautam gulati ने रिया चक्रवर्ती के साथ काम करने से साफ साफ इनकार कर दिया। इस बारे में आपकी क्या राय है, आप भी हमें जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं और एंटरटेनमेंट से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें NBT entertainment.